असलाम वालेकुम अजीज तल्वा रेबर एकाड़ेमी एजुकेशनल यूटूब चरल में आप तमाम तल्वा का इस्तिक्बाल है को शाम दे अजीज तल्वा जो निजबतर तनासुम नवी जमात का जो हमारा अभी तक जारी है वो सबक उसमें 4.4 ये जो मश्क है इसके मश्क में लेने वाला हूँ तो उमिर आपको सवालात बहुत अच्वी समझ में आएके। painting को लायक तो करना बनता है और 4.4 में देखेंगे कि तीन सवालात हमारे पास है तिसरा, चौटा और पाचवा ठोड़े सवालात ऐसे है जिसमें दिया है कि अगर हो तो दिखाईए सब में अगर ये हो तो दिखाईए यानि साबित करना है हमको तो हम एक-एक सवालात को लेकर यहाँ पर स्टुड़न अजीस तलबा शुरू करने वाले है पहला सवाल हम लेते है पहला सवाल हमारे पास जैसे कि आपने पहले भी देखा था ये पहला सवाल है कि अगर तो जो दिया हुआ है उसको ले लेता हूं मैं भाई उसको तो लेना ही पड़ेगा जो दिया हुआ है, क्या है x जमा by, बटे, x जमा y is equal to bx plus az upon, यानि जब बटे, x जमा z is equal to ay plus bz upon, यानि बटे, y जमा z, इसको ले लिए, अब इसको हम फर्द करेंगे, फर्द किया, यह हर निजबत किसके मसावी है, k के मसावी, इसको कहते है, k का तरीका, k का मेथड, k मेथड यही है, कि हर निजबत, क्योंकि तमाम के तमाम निजबते, जो है यहाँ पर मसावी है, यहने एक दुसरे के equal है, बराबर है, तो हम सबको kk equal further कर सकते है, suppose कर सकते है, right, अब इसमें हम लिखेंगे कि मसावी निजबतों का मसला, अब मसावी निजबतों का मसला मैंने पिछले वीडियो में आपको अच्छी से बताया है, पिछले की पिछले वीडियो में भी बताया है, पिछले दो वीडियो में हमने मसा प्लूज आवी निजबतों का मसल्या, इसको अच्छी से समझे है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, तो देखिए उपर i के बटन पे किलिक कीजिए, और वहाँ पर आप वीडियो देख सकते हों, मसाभी निजबतों का मसल्या, अब यहां पर क्या करना है, उपर उपर पोड़े का जब नशब नुमा की जमा होंगी और सुमार गुंजा दोनों की जमा होंगी तो नशब नुमा में एक जमा y है जमा ये वाला x जमा z है जमा ये वाला y जमा z है is equal to k ये k का तरीका हो गया क्योंकि हर निजबत को हमने k से मसा भी समझे है अब देखिए ये जो उपर हमने जमा किया है उपर आप देख सकते हो a जमा by जमा b x तो जिसमें x x है उसको एक साथ लिखेए तो जैसे a x को जमा b x को एक साथ लिख रहा हूँ और a y है उसके साथ को by को लिख रहा हूँ चलिए दोनों साथ में आ जाए मतलब एक खंदन के लोग एक में आ गया है भाई एक अब एजड जमा बीजड यह A का सरनेम X था यह B का सरनेम भी X है यह A का सरनेम Y है B का सरनेम भी Y है ऐसे जो है एक जैसे इनको हम एक साथ लिखेंगे ताके हमको अल करने में आसानी हो जाए अब देखिए यहां पर X जमा Y, X जमा Y, Y जमा Z अब दो बार X है तो हम लिखेंगे 2X दो बार Y है तो Y, Y की जमा हो जाएगी 2Y हो जाएगा और Z, Z की जमा हो जाएगी तो 2Z हो जाएगा बराबर K as it is अब हमको क्या करना है देखिए यह A, X और B, X इसमें से common देखिए क्या है तो आपको मिलेंगा A, X, X मुश्तरिक है तो उसको बाहर निकालेंगे तो यहां A बचेगा हमारे पास जमा इसमें का B बचेगा प्लस इसी तरह यहां से Y, Y, common निकालेंगे मुश्तरिक निकालेंगे तो A, जमा बी तो इसी तरह यहां से जो common निकलेंगा वो Z निकलेंगा और cost में बचेगा A, जमा बी दीखिए, यहां से A निकला यहां से Z बचा, यहां से Z निकला तो B बचा, ठीक है Z निकलेंगा तो A, जमा बी ऐसे यहां पर देखिए common आपको दिखेंगा नीचे नसब नुमा में, यहने denominator में जो है वो दो हर एक में मौझूद है दो हम यहां से common निकलेंगे मुश्तरिक यहां X बचेंगा, यहां Y बचेंगा यहां Z बचेंगा, तो X, जमा, Y, जमा, Z यहां से हमने दोनों तरफ से common निकल लिया उपर से भी और नीचे से भी मुश्तरिक निकल लिया अब क्या गरना है यहां से देखिए A जमा भी इसमें भी है, A जमा भी यहां भी है A जमा भी यहां भी है मतलब इसमें A जमा भी, A जमा भी, A जमा भी तो यहां से हम A जमा भी common निकल लिते है मुश्तरिक निकल लिते है अब यहां से A जमा भी बाहर आया तो फॉस में क्या बचेगा, यहां X बचेगा, यहां Y बचेगा, क्योंकि वहां से भी A जमा B बाहर आ गया, और यहां Z बचेगा, हर एक में से हमने A जमा B को जो है, मुश्चरिक निकाल लिए, यहां जैसा है, X जमा Y जमा Z बराबर K, अब देखिए, X जमा Y जमा Z, X जमा Y जमा Z का जिया, तो हमारे पास बचेगा, A जमा B बटे 2 बराबर K, और K हमने फर्द किया था हर निजबत, और उसने बोला था, दिखाईए कि हर निजबत A जमा B बटे 2 के मसावी है, तो हमने यहां पर बता दिया, कि हर निजबत A जमा B बटे 2, और K जो हर निजबत है, त question दिखते है question no.4 दिखें यहाँ पर दिया है अगर यह जो दिया हुआ है उसको पहले लिख लेता हूँ अगर हमारे पास है x y जमा z परी y जमा z y जमा z बटे a बराबर z जमा x बटे b बराबर x जमा y बटे c इसको उनले लेंगे के फर्द किया हर निजबत k के मसाब ले बराइट अब यहाँ पर गोड़ करो a जमा b जमा c a b जमा c नफी a यहाँ पर a b c है यहाँ भी a b c है यहाँ भी a b c है यहां x y z उनपर x y z है अब करना क्या है आपको देखिए जो साबित करना है जो साबित करना है उसको आपको दिखना है उसके नसब नुमा को नीचे वाला जो है नीचे में क्या है B है C है और A है तो पहले B लिखेंगे Z जमा X बटे B बराबर बाद में क्या है C है तो पहले इस बाद में C लिखेंगे X जमा Y बटे C और आखरी में क्या है A है तो हम लिखेंगे Y जमाजट माइनस बटे A बराबर K मैंने कहां से लिखा जो साबित करना था उसका पहला हमने निजबत देखे पहला रेशो देखे पहला निजबत देखे तो उसमें मुझे नीचे इस तरह नज़र आया तो मैंने वैचे लिख लिया अब यहाँ पर मसावी निजबतों का मसला लिखेंगे मसावी निजबतों का मसला अब आपको पता है मसावी निजबतों का मसला के नीचे नीचे की जमाया नफी कर सकते है उपर उपर की भी जमाया नफी कर सकते है तो मैं यहाँ पर देखो पहले दो की जमा करूँगा और तिसरे की नफी करूँगा तो मैं पहले दो की जमा करता हूँ Z जमा X जमा X जमा Y और तिसरे की नफी करूँगा Y जमा Z इसको कॉस में लिखूँगा यहाँ पर मुझको मिलेगा B जमा C नफी A बराबर के यह मने कहां से देखकर यह अमल किया जो मुझको साबित करना है उसको देखकर मने यह अमल किया उसके नसब नुमा को देखकर ही मने यह अमल किया है अब क्या करेंगे हम उपर गौर से करेंगे तो यह कौस जो हम वापर खोल देंगे Z जमा X और नीचे जैसा है वैसा रहेगा B जमा C नफी A बराबर K अब आप जेखेंगे के नफी Z जमा Z कर जाएगा नफी Y जमा Y कर जाएगा X एक्स बचेकर 2x और यहाँ पर लिखेंगे B जमा C नफी A बराबर K और इसको हम देएगे नमबर 1 अभी हमने पहला लिगा है देखो यहाँ लेकिन दो आया एक्स्ट्रा तो वो दो भी हड जाएगा तब जब सब निजबते एक साथ आएगी अब यह आला लेना है तो पहले C है A है B है तो C और A और B को लेंगे तो C हमारे पास है X जमा Y बटे C फिर उसके बाद है A आएगा हमारे पास Y जमा Z बटे A बराबर Z जमा X बटे B बराबर K यह कहां देखके लिया मैंने यह दूसरी निजबत को देखकर इसको लिगा है अब पहले 2 की जमा है तिसरे की नफी है वैसी करेंगे तो पहले 2 की जमा करेंगे तो यहां लिखेंगे मसावी निजबतों का मसला क्या होता है पहले हम 2 की जमा कर रहे है और बात की नफी करें और यहाँ पर C जमा A नफी B बराबर K अब क्या करता है? X करता है X करता है, Z करता है Y Y वचेगा तो कितना हो जाएगा? 2Y, Y जमा Y, 2Y C जमा A नफी B बराबर K इसको हम नंबर 2 देगे ठीक है? अब तिसरा लेगे E जमा B नफी C तो A जमा B लेना है हमको तो चलिए A यहने पहले A लेंगे Y जमा Z बटे A बराबर Z जमा X बाद में B लेंगे कहां से देखकर जो साबित करना है उसी को देखकर हमको लेना है और लास्ट में हम C लेंगे X जमा Y बटे C बराबर K इसमें भी हम लेंगे मसावी निजबतों का मसला और पहले दो की हमको जमा करना है और तिसरी निजबत उसमें से नफी करना है तो चलिए पहले दो की जमा करते है यहां पर हमारे पास आएगा Y जमा Z जमा Z जमा X और तिसरी को नफी करेंगे किसरी निजबत को तो आपको पता है कि निशानियां बदल जाती है X नफी Y हो जाएगा ये बटे A जमा B नफी C बराबर के अब क्या-क्या कटता है Y कटता है ये Y कट जाएगा ये नफी X है ये जमा X कट जाएगा ज़ेड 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 दो ज़ेड बटे A ज़ेड बी नफी सी बराबर के बयान नमबर तीर अब बयान एक दो और तीन जो हमारे पास आए देखिए ये जो निजबत है के के बराबर है ये निजबत के के बराबर है ये निजबत भी के के बराबर है तीनों के के बराबर है मैं जब तीनों आपस में मसा अभी हो गए तो तीनों को लिख रहा हूँ मैं पहला हमारे पास है दो X बटे क्या है वाई B जमा C नफी A B जमा C नफी A बराबर दो Y A जमा B नहीं क्या है C जमा A नफी B C जमा A नफी B और तीसरा हमारे सामने है दो Z बटे A जमा B नफी C बराबर K अब देखिए यहाँ पर हमको दिया था तब दिखाईए यह दिखाना था हमको अब देखिए तीनों यहाँ पर एक दूसरे के दो सब में दो यह निजबत ने भी दो है यह निजबत ने भी दो है यह निजबत दो है दो से अगर हम इसको तक्सिन कर देते है तो क्या जाएगा यह दो कड़ी आएगा यह दो कड़ी आएगा यह दो कड़ी जाएगा तो बचेगा क्या X बटे B जमा C नफी A Y बटे C जमा A नफी B बराबर Z बटे A जमा B नपी C बराबर K और यही हमारे पास हर निजबत K का मतलब होता है हर निजबत और इसके बाद यह आप आसानी से उतार सकते तो बहुत यह आसान है सिर्फ जो सवाल में नसब नुमा है उसको देखकर आपको निजबतों की सूरत वैसी लिखनी है और उसके बाद मसावी निजबतों का मसला आपको अपलाए करना है उमिद करता हूँ आपको यह समझना आ गया एक लास्ट कोश्चन हमारे पास बचा है कोश्चन नमर 5 अब इसको देखेंगे हम किस तरह करेंगे कि अगर इसको मैं लिख लेता हूँ तीन एक नफी 5 वाई बटे 5 जड़ जमा 3 वाई बराबर एक जमा 5 जड़ वाई नफी 5 एक बराबर वाई नफी जड़ एक नफी जड़ बराबर के फर्द किया चलो इसको फर्द कर लिया मैंने अब बच्चों आपको करना क्या है आपको हर निजबत एक बटे वाई के मसा भी बताना है अब गौर करेंगे ये निजबत ये निजबत ये निजबत में ये निजबत में 3 है 3 है 5 है इसमें 3 नहीं है 5 है 5 है यानि इन दोनों निजबत में अगर हम मुश्तरिक देखते हैं तो 5 हमको मिलता है जो Z का जरीव है या Y का जरीव है बट यहाँ पर Y और Z जो है इसका जरीव तो कुछ भी नहीं है लेकिन ये दोनों निजबत में हम देखेंगे तो 5 जरीव मिल रहा है हमको तो हम क्या करेंगे तिसरी निजबत को 5 से जर्ब करने पर तिसरी निजबत को 5 से जर्ब करेंगे अब आप गोलेंगे सर एक निजबत तु क्यों कर रहे हैं क्योंकि मैं एक निजबत को ऊपर भी कर रहा हूं नीचे भी कर रहा हूं तो उपर नीचे से अगर एक ही आदब से जरब किया तो निजबत में चल जाता है उसकी reason में बताता हूँ तो पहले मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ 3x नफी 5y बटे 5z जमा 3y बराबर x जमा 5z बराबर 5y 5z फिर 5x नफी 5z अब अगर मैं यह सब के common निकलता हूँ 5 यहाँ से common निकलेगा 5 यहाँ से common निकलेगा 5 यहाँ से common निकलेगा 5 पांच पांच कर जाएगा मतलब वो निजबत की कीमत में कोई भी फरक नहीं आने वाला बराबर k इसका reason हम लिख सकते हैं अगर a बटे b है तो हम उसको a के जरब b के लिख सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी निजबत में अगर आप एक ही अदद से उपर भी और नीचे भी जरब करते हैं तो कि अपर उपर से 5 मुष्ठरिक निकलेगा नीचे से 5 मुष्ठरिक निकलेगा तो 5-5 कड जाएगा तो निजबत की कीमत में कोई फरक नहीं होने वाला ठीक है चलिए अब मसावी निजबतों का मसला उपर की जमा करेंगे नीचे की जमा करेंगे तो 3x 5y जमा एक्स 5z जमा पांच Y, नफी 5 जैसा था मैंने उपर सबकी जमा कर दिया, नीचे भी जमा करेंगे 5Z जमा 3Y, ऐसे ही रखेंगे इसमें जमा करेंगे Y नफी 5X, फिर जमा करेंगे 5X, नफी 5Z और बराबर K, चलिए आप इसको solve करते है देखिए, X X X वाले देखेंगे आप 3 X और 1 X हो जाता है 4 X ठीक है? जमा 5 Y, नफी 5 Y कट गया नफी 5 Y, जमा 5 Y कट गया हो गया? बटे अब देखें यहाँ पर क्या कटता है? 5 X और जमा 5 X नफी 5 Y, जमा 5 Y 3 Y और 1 Y हो जाएंगा हमारे पास 4 Y बराबर K ठीक है अब ये 4 और 4 को काड़ दीजिए तो आपको मिलेगा X बटे Y बराबर के इसका मतलब हुआ हर निजबत किसके बराबर है X बटे Y के बराबर है और यही हमको उसने कहा था कि लिखाईए हर निजबत एक बटे Y के मसावी है तो अजीज तलबा ये पूरे चार पांच पे पांच सवाला थे ओर 4.4 के आपके मुकमल हुए उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया है पसंद आया तो जो लाल बटन दिख रहा है आपको सब्स्राइब का उसको दबा दीजिए थैंक्यू